हेलो फ्रेंड्स, Amrita kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ बिल्कुल नए रेसिपी, आप सबसे शेयर करूँगी दही बड़ा। बनाना बहुत ही आसान है, एकदम इजीली घर में बन जाता है, खाने में तो बहुत ही टेस्टी है, एकदम सॉफ्ट, एकदम स्पंजी। देखिए एकदम सॉफ्ट है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आइए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मूंग दाल और धोई ली हूँ उड़द दाल, दोनों को मैंने मिक्स करके चार से पाँच घंटे तक अच्छे से भिगो के रखी थी। इसका मैं अब पेस्ट बना लेती हूँ। ज़्यादा पेस्ट पतला नहीं करना है, देखिए इतना गाढ़ा है। अब इसको मैं अच्छे से पाँच मिनट तक ऐसे लगातार इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे बेटर एकदम बनके अच्छा तैयार हो जाए, एकदम स्पंजी बने दही बड़ा। जितने आप अच्छा से इसको मिक्स करेंगे उतना ही अच्छा ये बनके तैयार होगा। अब एक बार इसको पाँच मिनट से ऊपर हो गया है, एक बार चेक कर लेती हूँ। ये यहाँ पे पानी ली हूँ, पानी में थोड़ा सा यहाँ पे देखिए बेटर डाल दी हूँ। बेटर एक ऐसे उगने लगा है, इसका मतलब ये बेटर एकदम परफेक्ट बन गया है। इतने छोटे छोटे करके मैं ऐसे कढ़ाई में ऐड करूँगी। आप अपने कितना बड़ा बनाना चाहते हैं वो शेप के अनुसार आप बड़ा बना लीजिए। हाँ देखिए यहाँ पे मैंने तेल ज़्यादा गर्म नहीं की हूँ, एकदम स्लो तेल गर्म है। अगर ज़्यादा गर्म करेंगे तो ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो जाएगा, अंदर ऐसे कच्चा रह जाएगा, इसलिए एकदम आप स्लो फ्लेम पे बनाइए इसको। टाइम लगेगा सात से पाँच मिनट तक। देखिए यहाँ पे पाँच से सात मिनट लग गया है, एकदम परफेक्ट बन के दही बड़े तैयार हो गए हैं, एकदम अंदर तक क्रिस्पी। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ कढ़ाई में से। यहाँ पे मैं गर्म पानी यानी गुनगुना पानी ली हूँ, उसमें नमक ऐड कर लेती हूँ। और ये बड़े ठंडे हो गए हैं। अब इसमें दस मिनट के लिए इसमें पानी में डाल के रख दूँगी, जिससे ये दही बड़े एकदम सॉफ्ट हो जाए। ये दस मिनट हो गए, इसका मैं पानी निचोड़ लेती हूँ। आप पानी अच्छे से निचोड़े, वैसे दही बड़े टूटते हैं तो टूटने <laughs> दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन पानी एकदम अच्छे से निचोड़िएगा, वरना ये चिपचिपा सा पानी ऐसा लगेगा। जितना आप अच्छे से पानी निचोड़ेंगे उतना ही टेस्टी लगेगा। पानी थोड़ा भी नहीं रहना चाहिए। ये पूरा मैंने निचोड़ ली हूँ। यहाँ पे मैं दही ली हूँ, दही को मैं पहले से ही फेंट के अच्छे से रखी थी एकदम। देखिए पूरा अच्छे से इस पर दही ऐड कर लेती हूँ। अब इस पर ऐड करूँगी काला नमक। काला नमक से क्या हुआ कि एकदम थोड़ा खट्टा मीठा अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पे ऐड करूँगी तो जीरा पाउडर और चाट मसाला, मैंने दोनों एक ही में मिक्स करके रखी हूँ। यहाँ पे ऐड करूँगी ग्रीन चटनी तीखी वाली, चटपटा और अच्छा लगेगा। और थोड़ा सा यहाँ पे ऐड करूँगी मैं इमली का चटनी। इमली के चटनी से और टेस्ट अच्छा आएगा, से खट्टी मीठी बहुत ही टेस्ट अच्छी आती है इमली का।
देखिए पूरा एकदम परफेक्ट बन के दही बड़ा तैयार है। यहाँ पे काली मिर्च पाउडर थोड़ा सा ऐड कर दूँगी और यहाँ पे थोड़ा तीखा के लिए मैं यहाँ पे लाल मिर्च ऐड कर दूँगी। ये बिल्कुल दही बाड़े बन के तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा। देखिए एकदम बनाना कितना सिंपल, एकदम इजीली बन जा रहा है घर में। ज़रूर ट्राई कीजिएगा friends. Bye bye friends, next video में।